ओके अगर आपने कल का वीडियो हमारा चेक कर रहा है तो आपको मालूम होगा कि निफ्टी में जो हमने रेहिस्टन दिया था दोस्तों डाट वास 17,640 और मैंने आप से बोला था कि अगर आप 17,640 के आराउंड सेल करेंगे और 17,685 का स्टॉप लगाएंगे तो आपको इंसिस्ट कि इस पॉइंट को मिस्स मत करिएगा तो चलते हैं दिखते हैं आज मार्केटे क्या वैसे ही रियक्ट किया या कुछ अलग किया तो दोस्तों मार्केट जब ओपन हुआ तो वो था हमारा एक गैप डाउन ओपनिंग, गैप डाउन ओपनिंग के बाद ये चैनल मार्केट में नियूज आनी थी आराउंड टैनों क्लॉक एक्सेक्ली नाइन फिफ्टी पाइफ पे एक बुजिश केंडल बनता है और मार्केट वापिस से अपसाइट की तरफ एक चर्णी शुरू करता है जो बाकी दिनों में करते आया है और उसके बाद मार्केट की जो पेस है कहीं जाके स्लो हुई सम्वेर अराउंड यह जो आपका लेवल है 17,640 यह दोस्तों आज का हाई एक्सेक्ली 17,640 था और उसके बाद क्या हुआ मार्केट में उसके बाद दोस्तों मार्केट में एक लंबी गिरावट जो 17,640 से लेके 17,550 अपकोर्स अब कापनी ल यह दोस्तों यह 90 पॉइंट्स का फॉल था और अगर आपने इस पॉइंट पे सेल किया होगा तो आज आपने पैसे बनाया होगा फिस्ट अफॉप अगर आपको याद होगा कि मेरे पास 17,500 की पूट शॉट्स थी जहां पे आज क्योंकि मैं ओफिस में अवेलेबल नहीं था अर्जेंसी काम आ गया था और जहां पे इंट्रडे में करीबन करीबन में को साड़े आठ लाग रुपे कर नुखसान हो रहा था लेकिन बिलीव करिए जब मैं ओफिस में आया ताइम टाइम वस देस वन यह कें किया देड लागते बहुत बड़ी एक अमाउंट होती है जो इंट्रडे में आपके कवर करी देखें दोस्तों मैं आपको एक कहानी क्यों बता रहा हूं यह सिर्फ एक सिंपल समझाने के लिए कि कभी भी आपके कोई भी ट्रेट पड़े हों तो उनको नेकेड मत छोड़े है क्योंकि कभी भी आपके साथ कांड हो सकता है और क्योंकि मेरे पास 18,000 कॉंटिटी थी निफ्टी की इसलिए यह कांड हुआ और यह देखनी के लिए मिला अब मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट किया है कि अब आने वाले टाइम की जो एनलसे वह मैं आपको बता रहा हूं उसको बहुत द्यान से देखेगा definitely this is going to help you तो दोस्तों क्या हुआ हमने यह चैनल बनते हो देखा और यह चैनल आपके सामने clear cut है कि market अब अगर Monday को bullish open होता है तो market आपका ले के जाएगा around 17,680-690 यह zone होगा जो आपका racing zone होगा अगर bullish open होता है तो जिसकी समभावना ना के बराबर है and I am damn sure यह संभावना आपको मैं समझा सकता हूँ देखें simple सा है दोस्तों यहां पे आपके सामने कुछ patterns बन रहे हैं कुछ घटित हो रही है इनको अगर आप रियान से देखोगे तो आपको मालूम चलेगा कि पूरा जो range है निफ्टी का यह one way rally थी जब में एक भी point पे कोई भी जगह पे एक भी correction नहीं आया है और जितने भी correction आये हैं चोटे चोटे corrections है जो आपको structure लो दे रहे हैं तो basically आपका structure लो क्या हो गया आपका structure लो गया यह चुकी 17500 है और इस structure लो पे आपकी दो चीज़े confirm हो रहे हैं दोस्तों बहुत ध्यान से develop करता हूं या इन दो structure लोस को पकड़के में एक लाइन कीज़ता हूं तो हमें मालूम चलता है कि यहां पे एक और pattern की संभावना पूरी बन रही है जिसको हम बोल सकते हैं दिस प्रॉड्निंग पैटन और इस प्रॉड्निंग पैटन पे आपको जो लो मिलने वाला है वो 5 526 का रहेगा तो मंडे को 526 का लो 520 का लो एक बहुत इंपॉर्टेंट लो हो जाएगा इंपेट 510-520 का लो मालीजे और अगर मार्केट उसके नीचे आया क्योंकि अब यह वे वे में चल रहा है क्योंकि जिनको भी मालूम होगा ब्रॉड्निंग ट्रेंगल एक पाइप रैली देता है तो इसके बाद फाइनल डिसीजन होगा अगर 500 भी इसके नीचे गया और अगर इसने यह होल्ट कर लिया तो इस पैटन को ध्यान रखेंगे मैं इसको थोड़ा सा आपको बड़ा करके इस पैटन को दिखा देता हो ताकि आपको यह माइंड में रहे कि इस प कहीं लोग पर जाके बंद हुआ है तो यह अल्रेडी एक हमारे पास ब्यारिश तिगनल आ चुका है अब यहां से हमें पहले नीचे साइट एक देखने क्लें मिल सकता है पांसो बीस-पांसो दसके आजपास हम सपोर्ट लेंगे आं डान वी आर अबाउट वाउंस पैक्ट अगर पांसो बीस के नीचे गया तो और 100-300 पॉइंट की हमें डाउंसाइट देखने मिलेगे तो get ready for this correction and definitely इस correction पे आपको बाय करते रहना है जब तक मार्केट आपका at least 17,740 से ये 50 क्या रेंज तच ना कर लेंगे तो गाइस I hope you will like this video and definitely again in the next video